तो आज का आपका टॉपिक है enzyme kinetics. B pharmacy second semester biochemistry में यूनिट नंबर फिफ्थ में आपको एंजाइम्स में दे रखा है enzymes Kinetics, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Michaelis plot and Line Burke plot. Okay, Line Weaver Burke plot. तो ये दोनों ग्राफ हम देखेंगे, डेरिवेशन इसके समझेंगे। लेक्चर को ध्यान से सुनना, अगर आपने ध्यान से सुन लिया तो सारा डेरिवेशन यही याद हो जाएगा, कुछ भी नहीं है इसके डेरिवेशन में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि michele menten equation से पांच मार्क्स का क्वेश्चन आता है कि ग्राफ बनाइए और डेरिवेशन कीजिए, और बच्चे ऐसे ही डर जाते हैं क्योंकि BIOLOGY वालों को बिल्कुल डेरिवेशन पसंद नहीं होते, पर अपन करेंगे और इसी लेक्चर में याद भी करेंगे। तो चलो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, एंजाइमेटिक Kinetics.
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं माइकल का प्लॉट, साथ ही साथ हम देखेंगे michele menten equation. माइकल का प्लॉट मतलब माइकल का ग्राफ, ओके, और michele menten equation मतलब माइकल की जो इक्वेशन आई थी वो देखेंगे। साथ में देखेंगे कि ये इक्वेशन का डेरिवेशन कैसे हुआ है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, वो आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में देखने वाले हैं सबसे पहले ग्राफ, फिर देखेंगे इक्वेशन और फिर देखेंगे इस इक्वेशन का डेरिवेशन। तो इसी लेक्चर में सब कुछ याद करना है, ध्यान से सुनना और समझना। देखिए जो michele menten equation है ये हमें बताती क्या है, सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं। ये हमें आइडिया देती है रिलेशनशिप का। सर क्या बात कर रहे हो, रिलेशनशिप बताएगी ये michele menten equation? हाँ जी, रिलेशनशिप बताती है। किसके बीच में बताती है? Velocity of reaction and the concentration of substrate. Substrate की कंसंट्रेशन और वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है वो हमें बताती है Michaelis Menten equation. I repeat, substrate की कंसंट्रेशन और वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन के बीच में क्या रिलेशनशिप है पता लगाओ दया, ठीक है। तो ये कौन पता लगाएगा? Michaelis Menten equation. तो यहाँ पे हमें पता लगता है कि जो वेलोसिटी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन के, मतलब जितना ज्यादा सबस्ट्रेट का कंसंट्रेशन उतनी ही ज्यादा वेलोसिटी, ठीक है। जितनी ज्यादा सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन उतनी ज्यादा वेलोसिटी, और ये बात हमें पता लगती है michele menten equation से। देखिए अब वेलोसिटी को मैं v से लिखता हूं और सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन को मैं s से लिखता हूं, ठीक है। तो यहां पर कुछ इस तरह से ग्राफ बनेगा। यहां पर मैंने लिखा है कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट और यहां पर मैंने लिखा है वेलोसिटी, ठीक है। यहां पर लिख देते हैं, यहां पर इस जगह तो मैंने लिखा है सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जिसको मैं S से लिख रहा हूं, यहाँ पे मैं वेलोसिटी लिख रहा हूं। अब होता क्या है, ध्यान से सुनना। चलो यहाँ पे मैं आपको ग्राफ समझाता हूँ, वेट ए मिनट।
इस तरह से ग्राफ है। यहाँ पर तो एस है, एस का मतलब सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन, और यहाँ पर वेलोसिटी है। अब क्या होगा, शुरू में अगर सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जीरो होगी तो वेलोसिटी क्या होती है, सबस्ट्रेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो वेलोसिटी भी जीरो होगी, क्योंकि अभी अपन ने देखा कि सबस्ट्रेट की concentration directly proportional to velocity, और अगर सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जीरो तो वेलोसिटी भी जीरो। तो स्टार्टिंग में क्या होता है कि सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जीरो रहती है तो वेलोसिटी भी जीरो रहती है, और जीरो वेलोसिटी को, या फिर आप बोल लो इनिशियल वेलोसिटी, क्योंकि अभी रिएक्शन शुरू भी नहीं हुई, तो इस वेलोसिटी को हम बोलते हैं जीरो, और इसको हम लिखते हैं वी नोट से। वी नोट का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी का मतलब क्या है कि अभी सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जीरो है तो वेलोसिटी भी जीरो होगी, और ये जीरो वेलोसिटी को हम दिखाएंगे कैसे, हम दिखाएंगे वी नोट से। देखिए यहां पर आप देखिए concentration of substrate, V naught से वेलोसिटी दिखा रहे हैं, और वी नोट जो होती है इनिशियल वेलोसिटी होती है, और यहाँ पर वही लाइन लिखी है, if substrate concentration zero at initial stage then velocity is also zero. ठीक है, और जैसे जैसे मैं सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाता जाऊंगा, जैसे जैसे मैं सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाता जाऊंगा वेलोसिटी भी बढ़ती जाएगी। पर अगर सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन जीरो रखूंगा तो वेलोसिटी भी जीरो, और धीरे धीरे जब मैं सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाऊंगा तो वेलोसिटी भी बढ़ेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं शुरू में जीरो थी, इसलिए मैंने ग्राफ को थोड़ा ऊपर से स्टार्ट किया है, यहां से स्टार्ट किया है, आप देख सकते हैं यहां से। तो यहां से इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि नीचे तो जीरो थी। अब जैसे जैसे मैं सबस्ट्रेट डालूंगा ये वेलोसिटी जो है बढ़ती जाएगी और एक कांस्टेंट रेट पे आ जाएगी। कहां पर आ जाएगी? एक कांस्टेंट रेट पर, इससे ज्यादा नहीं बढ़ सकती। तो जैसे जैसे मैं सबस्ट्रेट डालता जाऊंगा वेलोसिटी जो है आप देख सकते हैं इस तरह से ऊपर जा रही है। ये एरो कर दिया मैंने, ठीक है, ये देखिए आप, ये बढ़ रही है, पर बढ़ने के बाद एक टाइम पे आने के बाद ये कांस्टेंट हो जाती है। और फिर चाहे आप सबस्ट्रेट डालते रहो डालते रहो डालते रहो, अगर ये कांस्टेंट हो गई तो कांस्टेंट ही रहती है, ऐसा नहीं है कि ये डबल बढ़ जाएगी, ये अब नहीं बढ़ेगी। तो यहाँ पर ये सब बातें लिखी हुई है, यहाँ पर आप देखिए वी मैक्स आ जाता है। वी मैक्स का मतलब है कि वेलोसिटी अब मैक्सिमम हो चुकी है। शुरू में जीरो थी तो हमने थोड़ी ऊपर से स्टार्ट करी, जैसे जैसे सबस्ट्रेट का कंसंट्रेशन बढ़ा वेलोसिटी बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई, पर एक कंडीशन आ गई जहां पे वो कांस्टेंट हो गई। ये सीधी लाइन का मतलब है कांस्टेंट, और इसे हम बोलेंगे वी मैक्स। तो वी मैक्स आने के बाद चाहे आप सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाते रहो तो भी वेलोसिटी सेम ही रहेगी। यहाँ पे लिखा है in this condition if we increase the substrate concentration nothing will happen because after a stage rate of reaction is constant. एक स्टेज के बाद रेट ऑफ रिएक्शन जो है कांस्टेंट हो जाएगी, जैसा कि आप इस ग्राफ में देख पा रहे हैं। शुरू में तो जीरो थी, पर बाद में जैसे जैसे सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ती गई वेलोसिटी बढ़ती गई, एक टाइम आएगा जब वो वी मैक्स हो जाएगी, उसके बाद वेलोसिटी जो है कांस्टेंट हो जाएगी। चाहे आप सबस्ट्रेट डालते रहोगे तो भी ये वेलोसिटी नहीं बढ़ेगी।
क्लियर है? अब यहाँ पर आपको सब पता है, वी मैक्स का मतलब होता है मैक्सिमम वेलोसिटी, नाम से पता लग रहा। वी नोट का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी। ओके, तो यहाँ पे जो इक्वेशन बनती है वो बनती है V naught equal to V max into S. S का मतलब क्या हो गया? कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। ठीक है, तो V max into S upon K M plus S, तो के एम हो गया माइकल कांस्टेंट। तो ध्यान से देखिए फॉर्मूला क्या बना, वी नोट का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी, ये लिख दी हमने, जीरो होती है ये, ठीक है। वी मैक्स होता है जो फाइनल वेलोसिटी पहुंच गई, तो वी मैक्स सबस्ट्रेट ये रहा, और एक के एम होता है जो कि michele menten कांस्टेंट होता है, और एक एस का मतलब वापस वही कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। तो ये है equation V naught equals to V max into S upon K M plus S. नीचे तो के एम ऐसे याद रखो, काम, काम किसके साथ होता है? प्लस के साथ, ठीक है। और एस का मतलब शुभम, ऐसे याद रख लो, काम मेरे साथ होता है, अभी अपन दोनों कर रहे हैं ना काम, याद कर रहे हैं ना, तो काम मेरे साथ होता है। और ऊपर वी मैक्स है और एस है, और एस का मतलब आपको पता है सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन। चलिए, वी नोट का मतलब पता है इनिशियल वेलोसिटी, वी मैक्स का मतलब होता है मैक्सिमम वेलोसिटी, के एम का मतलब पता है michele menten कांस्टेंट, एस का मतलब पता है सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन। चलिए देखते हैं कि ये जो इक्वेशन है ये डिराइव कैसे हुई है। यहाँ पर आ जाइए, सबसे पहले ये जो इक्वेशन है इसको मैं रिवर्स करके लिख रहा हूँ, V naught V max into S K M plus S. पहले तो यही रिएक्शन यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये रही इक्वेशन ये वाली, V naught equal to V max into S upon K M plus S, same as it is मैंने ऊपर से उठा के यहाँ पे लिख दी। अब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, इस इक्वेशन को रिवर्स कर रहा हूँ। रिवर्स करने का मतलब है इसको उल्टा कर रहा हूँ। उल्टा कर रहा हूँ तो ये वाली चीज ऊपर चल जाएगी और ये वाली चीज जो है नीचे आ जाएगी। ठीक है सर, उल्टा कर दिया। ये जो के एम प्लस एस था ऊपर आ गया और वी मैक्स इंटू एस था वो नीचे आ गया। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख भी दिया रिवर्स द इक्वेशन. इक्वेशन को हमने क्या करा, रिवर्स किया है। रिवर्स का मतलब वी मैक्स इंटू एस नीचे आ गया और के एम प्लस एस जो है ऊपर आ गया। अब यहाँ कैसे रिवर्स करें सर, वी नोट का वी नोट थोड़े ना लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए one by V naught. Okay, तो सबसे पहले जो इक्वेशन हमारे पास थी, जो उस इक्वेशन हमने देखी थी, उस ग्राफ से समझी थी, उसको हमने क्या करा, रिवर्स किया। One upon V naught K M plus S upon V max into S, just इसका रिवर्स कर दिया, ऊपर वाली का इसका रिवर्स किया है। ठीक है सर, यहाँ तक क्लियर है कि जो इक्वेशन थी, जो इक्वेशन हमें ग्राफ से मिली उसको भी पास अभी हमने रिवर्स किया है। आगे देखिए अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैंने वी मैक्स एस और वी मैक्स एस को कॉमन लेके अलग अलग कर दिया। देखिए आप, K M upon V max S और S upon V max S, देख लीजिए। के एम लिया पहले तो ये K M V max S V max S, फिर एस लिया ये एस, फिर वी मैक्स एस। ओके, तो ये वी मैक्स एस को दो जगह लिख दिया, V max S, V max S, और के एम प्लस एस को खोल के लिख दिया। एक जगह लिखा के एम, ये वाला के एम लिख दिया अपॉन वी मैक्स एस, फिर अलग से लिख दिया S upon V max S, तो वही तो लिखा हुआ है K M upon V max S, S upon V max S. Clear है। अब यहाँ पे आप देखिए एस से एस उड़ा दिया मैंने, तो यहाँ पे रह गया वन, वन अपॉन वी मैक्स, ये हो गया वन अपॉन वी मैक्स। यहाँ पे देखिए K M upon V max S, तो K M upon V max into S as it is है, ठीक है। अब नीचे देखिए यहाँ पर, यहाँ तक तो क्लियर हो गया सर, ये काट दिया हमने एस से एस और यहाँ पर वन अपॉन वी मैक्स लिख दिया। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, वन बाय वी नोट का one by V naught, K M का के एम और वी मैक्स का वी मैक्स, और इंटू जो एस लिखा था उसको अपन ने क्या करा है यहाँ पर, इसको भी वन दे दिया है, वन अपॉन एस कर दिया इसको, ठीक है। तो हो सकता है K M by V max, one by S और वन बाय वी मैक्स। अब आपने मैथ्स में एक इक्वेशन पढ़ी होगी मैथ में, y equals to m x plus c. नहीं पढ़ी तो कोई बात नहीं, जिसने पढ़ी अच्छी बात है। y equals to m x plus c, okay. तो यहाँ पे कंपेयर करते हैं, क्या ये उसी की तरह कंडीशन बन रही है, y, ये y, m x, m x दोनों मल्टीप्लाई में है, तो ये m हो जाएगा और ये x हो जाएगा, ये दोनों मल्टीप्लाई में है, प्लस c, तो ये प्लस, तो क्या इसी की तरह बन रही है? ध्यान से देखिएगा, ये y हो गया, ये m हो गया, ये x हो गया और ये प्लस हो गया और ये c हो गया, तो y equal to m x plus c, उसी की तरह इक्वेशन बन रही है। तो चलिए लिख देते हैं, y इक्वल टू हो गया वन बाई वी नोट हो गया, m के बराबर हो गया K M by V max, और x के बराबर हो गया वन बाई एस, और c के बराबर हो गया वन बाई वी मैक्स। इस तरह से मैंने लिख दिया कंपेयर करके, y equals to m x plus c, ठीक है, ये लिख दिया y m x c, okay. और फिर यहाँ पे ग्राफ बना दिया है, इस तरह से आपको ग्राफ बनाना है, देख लीजिए इसको। और यहाँ पर ऊपर से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि इनिशियल तो जीरो था, क्लियर है। तो ये कुछ भी नहीं था, काफी इजी है। देखिए सबसे पहले इक्वेशन को रिवर्स करी, रिवर्स करने के बाद यहाँ पर मैंने क्या करा, कॉमन लिया, V max S, V max S, V max S, V max S, इन दोनों को अलग करके लिखा, एस से एस काटा, जैसे ही एस से एस काटा यहाँ पे आ गया वन बाई वी मैक्स, ये K M V max into S same it is as it is. अब यहाँ पर जो एस था इसको मैंने वन दे दिया, तो one by S, one by V max और के एम बाई वी मैक्स और वन बाई वी नोट, सब ऐसा का ऐसा ही। फिर मैंने इसको कंपेयर कर दिया y equal to m x plus c से, ये y, ये m, ये x और ये c, और फिर ग्राफ बना के दिखा दिया। चलिए अब देखते हैं लाइन वाला जो सेकंड प्लॉट है आपका। यहाँ पर क्या करना है, ये जो आपकी इक्वेशन आई है y equals to m x plus c, ये वाली, One by V naught K M upon V max, one by S और वन बाई वी मैक्स, ये सेम इक्वेशन उठा लो यहाँ से, उठा ली सर, ये रही one by V naught K M by V max into one by S plus one by V M, वो सारी इक्वेशन मैंने यहाँ पे रख दी, ठीक है, वो एज इट इज इक्वेशन उठा के मैंने यहाँ पे रख दी। अब इस लाइन वाले में क्या करना है, आपको इतना सा याद रखना है कि वन बाई वी नोट को जीरो करना है। अब जैसे ही वन बाई वी नोट को मैं जीरो करूंगा, देखिए अगर ये वन बाई वी नोट जो है जीरो हो गया, क्योंकि वी नोट क्या होता है इनिशियल कंसंट्रेशन, और इनिशियल कंसंट्रेशन क्या होती है जीरो, तो यहाँ पर वन बाई वी नोट को मैंने जीरो मान लिया। तो जैसे ही मैंने वन बाई वी नोट को जीरो माना, यहाँ पर क्या रह गया, देखिए वन बाई वी नोट को जीरो माना, ये जीरो, बाकी सब कुछ सेम ही है, ये सब कुछ सेम लिख दिया। अब देखिए क्या हो रहा है, ये जो वन बाई वी मैक्स है ये इधर आना चाहेगा, और इधर तो ये प्लस में था, पर जैसे ये इधर आएगा ये माइनस में हो जाएगा, इक्वल टू के अगर इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ पर ये हो गया one by V max equal to K max, और ये एज इट इज है, ठीक है। सिर्फ क्या हुआ है कि ये जो है उठ के इधर आया, और अगर इधर आएगा गद्दारी करेगा तो प्लस से माइनस हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हो गया one by minus one by V max, और ये हो गया K M by V max, और ये हो गया वन बाई एस। अब वी मैक्स से वी मैक्स कट गया, ठीक है, तो बचा क्या माइनस वन, और ये के एम नीचे आ जाएगा। देखो ध्यान से सुनो, वापस सुनो, यहाँ तक क्लियर है। ये वन बाई वी नोट को जीरो बता दिया तो ये जीरो है। अब ये जो है उठकर इधर आ गया, ये इधर आया तो माइनस में आ गया, ठीक है। अब माइनस में तो हो गया, अब वी मैक्स से वी मैक्स काट दिया मैंने, अब ये माइनस वन बचा तो ये के एम को नीचे भेज दिया मैंने, तो minus one by K M और वन बाई एस, ये हो गई आपकी दूसरी इक्वेशन। तो ये था आज का आपका लेक्चर जिसमें हमने देखा इक्वेशन का डेरिवेशन, साथ ही साथ ग्राफ, michele menten equation और Michaelis plot. ये लेक्चर पांच नंबर का है, इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आपको इसके नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन होना है। कैसे ज्वाइन होना है मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, आप जाके वीडियो देख लीजिए। टेलीग्राम से मस्ट ज्वाइन हो जाइएगा, टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट मिलेगी। टेलीग्राम पे हम कॉल भी करवाते हैं, तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। और कई बच्चे बोलते हैं कि सर टेलीग्राम की लिंक ओपन नहीं हो रही, तो आप टेलीग्राम पे सर्च कीजिए depth of biology, आपको चैनल मिल जाएगा हमारा। Have a nice day, thank you.